दोस्तों अभी हाल ही में आपका इलाहाबाद हाई कोर्ट में steno junior assistant group D और ड्राइवर की पोस्ट की वैकेंसी आई हुई है। आप सभी ने उसका फॉर्म भी भरना शुरू कर दिया होगा और उसके लिए मैंने डिटेल वीडियो भी बनाया था। लेकिन उसके बाद और क्या इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आप सभी को पता होना चाहिए कि आगे कितना कंपटीशन है और previous year क्या कट ऑफ गया था। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel ABC classes by Rajan Verma, जहां पे आपको बिल्कुल सही और सटीक जानकारी दी जाती है। दोस्तों आप सभी को पता है कि जो यहाँ पे पोस्ट है स्टेनो ग्रेड थ्री की है, ठीक है। मैं पिछले साल का जो आपका 2017 previous year cut off 2017, 2017 में कितनी वैकेंसी आई थी और क्या कट ऑफ गया था और इस बार कितनी वैकेंसी है तो क्या जाएगा, ये आपको खुद ही समझ लेना चाहिए और आपको पता होना चाहिए कि आपको पता होना चाहिए सिलेक्शन कितना हार्ड या इजी होगा। आपको सिलेक्शन लेना है तो आपको ये सारी चीजें पता होनी चाहिए जिससे आप अपने आप को कंपेयर करके उस लेवल की तैयारी कर सकें। देखिए दोस्तों, सबसे पहले हम बात करेंगे स्टेनो ग्रेड थ्री की, ठीक है। तो बात करते हैं 2017 की। तो 2017 में जो पांच पोस्ट आया था, ठीक है, और इस समय कितना आया हुआ है ग्यारह सौ छियासी। आप सभी को पता है ग्यारह सौ छियासी बहुत बड़ी संख्या है स्टेनो के लिए। ये हिंदी और इंग्लिश दोनों को मिलाकर है। आठ सौ इक्यासी पोस्ट हिंदी के लिए है और तीन सौ पांच पोस्ट इंग्लिश के लिए है, ठीक है। आपको या तो हिंदी आनी चाहिए स्टेनो या तो इंग्लिश स्टेनो आनी चाहिए, किसी एक स्टेनो पे आपको आना चाहिए, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं, यहाँ पे अभी आगे बात करेंगे। अब यहाँ पे बात कर, चलिए पूरा कंप्लीट कर लेते हैं। अब जो स्टेनो है आपका, सबसे पहले स्टेज वन जो होगा आपका कितने नंबर का होगा, सौ नंबर का पेपर होगा, सौ नंबर का रिटन एग्जाम होगा। और आपको बता दूं पिछले साल जो इसमें बच्चों के नंबर आए थे पचपन, साठ और पैंसठ, यही नंबर आया था बच्चों के, यही नंबर थे। अभी मैं आपको सब कुछ दिखाऊंगा, एक एक डिटेल दिखाऊंगा किस बच्चे के कितने नंबर थे और टाइपिंग में कितने नंबर थे और क्या कट ऑफ गया था, ताकि आप अच्छे से समझ सकें। ये रिटर्न में नंबर था, ठीक है। तो स्टेज वन आपका सौ नंबर का हो गया। फिर हिंदी और इंग्लिश स्टेनो, हिंदी अथवा इंग्लिश स्टेनो, ये आपका पचास, देखिए सौ नंबर का रिटर्न हो गया, पचास नंबर का स्टेनो हो गया, पच्चीस नंबर की आपकी हिंदी टाइपिंग हो गई और पच्चीस नंबर का आपका इंग्लिश टाइपिंग हो गया। टोटल आपका हो गया दो सौ नंबर, ठीक है। अब दो सौ में कितना कट ऑफ गया था ये तो अभी आगे देखा जाएगा। दूसरी बात करते हैं जूनियर असिस्टेंट क्लर्क की। तो यहां पर आपका सत्रह सौ छियासी पोस्ट आया था दो हज़ार सत्रह में, कितना सत्रह सौ छियासी, और इस बार कितना आया है एक हजार इक्कीस। कितना आया है एक हजार इक्कीस, जहां पे आठ सौ उन्नीस पोस्ट आपका जूनियर असिस्टेंट का है और दो सौ दो पोस्ट आपका पेड अप्रेंटिस का है। दोनों में क्या अंतर है मैंने अपने पहले की वीडियो में बताया है, आपने देखा होगा, नहीं देखा है तो दोबारा से देख लीजिएगा, ठीक है। ये आपके टोटल एक हजार इक्कीस हो गए हैं। अब मैं आपको एक चीज और बताना चाहता हूं, यहां पे आप एक नोटिस देख रहे हैं, ठीक है। नोटिस क्या है? नोटिस ये है कि कुछ आपके ग्रुप डी की जो पोस्ट है, ग्रुप डी की जो पोस्ट है और ड्राइवर की जो पोस्ट है और जो क्लर्क की पोस्ट है, ठीक है, इनको क्या किया जा रहा है, कैसे आपकी जो भर्ती थी वो पहले ज्यादा आनी थी, लेकिन अब क्या किया गया है कि जो रिटायर्ड कर्मी हैं, रिटायर्ड, ठीक है, उनको वापस बुलाया जा रहा है, जो पैंसठ वर्ष से पैंसठ वर्ष से कम उम्र के हैं, लेकिन साठ से तो ज्यादा ही होंगे, साठ से ज्यादा हैं, तो उनको क्या किया जा रहा है, एक तरीके से आप कह लीजिए संविदा पे रखा जा रहा है, ठीक है। आप यहां नोटिस देख लीजिए, आप देख रहे हैं कितनी ढेर सारी पोस्टों पर रिटायर्ड कर्मियों को रखा जा रहा है। अगर उनको नहीं रखा जाता रिटायर्ड कर्मियों को, क्योंकि आपको पता ही है कि इनको क्या मिल रहा होगा, इनको तो पेंशन भी मिल रहा होगा, ठीक है, क्योंकि ये बहुत पहले के कर्मचारी होंगे और इनको पेंशन भी मिल रहा होगा, इनको रखने की क्या जरूरत थी। अगर वही एक नया भर्ती निकलता तो नए युवाओं को मौका मिलता, ठीक है। लेकिन अब जो चल रहा है मैं वो आपको बस बता रहा हूं, ठीक है। चलिए अब क्लर्क में पहले स्टेज वन होगा। स्टेज वन आपका सौ नंबर का रिटर्न एग्जाम हो गया। हिंदी टाइपिंग होगी, हिंदी टाइपिंग आपकी किस पर होगी, मंगल फॉन्ट पे होगा, Mangal font, Mangal in script, Mangal in script पर होगा। कुछ बच्चे कह रहे थे ये कहां पर लिखा हुआ है, नोटिफिकेशन में लिखा हुआ है, अगर आप ध्यान से पढ़ेंगे तो आपको दिख जाएगा, अदरवाइज मैं बता रहा हूं तो आप मुझ पर भरोसा कर सकते हैं, ठीक है। अब यहां पर भी जो आपका हिंदी होगा वो मंगल फॉन्ट पे ही होगा, ठीक है ना। और ये 25 नंबर का हिंदी हो गया, इंग्लिश हो गया 25 नंबर का, टोटल आपका 150 नंबर में से मेरिट बनेगा, 150 नंबर में से, ठीक है। अब बात करते हैं ग्रुप डी की, तो 2017 की अगर बात करें तो 2017 में 2020, 2020 पोस्ट आया था और इस समय 1699। तो हम कह सकते हैं कि ठीक है, ग्रुप डी के लिए बहुत अच्छी पोस्ट आई हुई है, ठीक है। अब बच्चों का एक सवाल यहां पर बहुत ज्यादा है कि ग्रुप डी के पोस्ट के लिए छठवीं, आठवीं, दसवीं, ठीक है, तो छठवीं और आठवीं का हम मार्कशीट कहां से ले आए। देखिए दोस्तों, आप जब फॉर्म भर रहे होंगे तो इनको बिना भरे, इनको बिना भरे आप आगे जाएंगे तो ये रेड हो जाएगा कि आपको इसको भरना ही है, ठीक है। अब आपको पता होगा कि आपने दसवीं कहां से किया था और बारहवीं कहां से किया था, आपको वो अपने स्कूल पर जाना पड़ेगा, ठीक है। और बहुत से स्कूल ऐसे भी होंगे जहां पर आपका कोई रिकॉर्ड ही नहीं होगा, ठीक है ना। तो आप वहां पर जाएं अपने स्कूल पर, वहां पे बात करें, ऐसी ऐसी बात है, मुझे ये एक मार्कशीट चाहिए, तो आप अपने यहाँ से उसको देने की कृपा करें, मैंने आप ही के यहाँ से किया था, और अपना हाई स्कूल का मार्कशीट दिखा सकते हैं, वहां पर रिकॉर्ड होगा ही, ठीक है। तो ये काम कर सकते हैं। तो ग्रुप डी का जो दो स्टेज में पेपर होगा, स्टेज वन और स्टेज टू, दोनों सौ सौ नंबर का है, तो टोटल आपका दो सौ नंबर में से आपका मेरिट बनेगा। अब हम बात करें यहाँ पे ड्राइवर पोस्ट के लिए, तो स्टेज वन और ड्राइविंग टेस्ट, तो स्टेज वन में आपका सौ नंबर का रिटन टेस्ट होगा, उसी पर आपका मेरिट बनेगा, लेकिन आपका ड्राइविंग टेस्ट भी होगा, ठीक है। अब ड्राइविंग टेस्ट के लिए आपके पास क्या होना चाहिए, तो ड्राइविंग टेस्ट के लिए आपके पास होना चाहिए, अच्छा इस समय थर्टी सेवन, दो हज़ार सत्रह में कितनी पोस्ट आई थी, थर्टी सेवन, और अभी कितनी आई है, छब्बीस पोस्ट आई है दो हज़ार बाईस में, ठीक है, क्योंकि ये भी आपका रिटायर्ड कर्मियों से भरा जा रहा है, ठीक है ना। चलिए अब यहां पे आपको हम ये बता दें कि जो आपका ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए, डीएल होना चाहिए, एलएमवी का होना चाहिए, मतलब कि फोर व्हीलर, फोर व्हीलर का होना चाहिए। और ये कब का होना चाहिए, तो देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है थ्री इयर्स एक्सपीरियंस। तो यहाँ पर आपको एक्सपीरियंस का कोई सर्टिफिकेट नहीं देना है, एक्सपीरियंस का कोई सर्टिफिकेट नहीं लगेगा मेरे दोस्तों, एक्सपीरियंस का कोई सर्टिफिकेट नहीं लगेगा। लेकिन इस फॉर्म का जो लास्ट डेट है, जो लास्ट डेट है, इससे तीन साल पुराना, तीन साल पुराना होना चाहिए आपका ड्राइविंग लाइसेंस। तीन साल पुराना ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए तो आप ये फॉर्म भर पाएंगे। माना जाएगा कि आपके पास तीन साल का एक्सपीरियंस है, बाकी तो ड्राइविंग टेस्ट होगा ही होगा, ठीक है। ये सौ नंबर का हो गया। चलिए अब आप सारी चीजों को समझ गए हैं। चलिए अब हम आपको कट ऑफ और एक एक डिटेल को दिखाते हैं।
तो दोस्तों सबसे पहले हम बात कर रहे हैं हाई कोर्ट में आपका इंग्लिश स्टेनोग्राफर के लिए। देखिए यहाँ पे इंग्लिश स्टेनोग्राफर लिखा हुआ है, ठीक है। तो सबसे पहले इंग्लिश स्टेनो की बात कर रहे हैं। देखिए यहाँ पे नंबर वन पे जो नवनीत फरेरा, ठीक है, ये है, मैं सबका नहीं लूँगा। कैटेगरी देखिए एससी कैटेगरी है। और यहाँ पर देखिए stage one marks, stage one में इनके जो मार्क्स हैं वो बासठ नंबर है, मतलब कितने में, सौ नंबर में से बासठ नंबर हैं। लेकिन इंग्लिश स्टेनो इनकी जीरो हो गई, ठीक है, तो वहाँ पे तो वो फेल हो जाएंगे। उसके बाद सेकेंड नंबर पे मनोज कुमार श्रीवास्तव हैं, उनका देखिए तो fifteen fifty nine number marks हैं आपका सौ में से, और स्टेनो में अट्ठाईस नंबर है, और हिंदी टाइपिंग में कितना है, सत्रह दशमलव सात है, ठीक है, दस नंबर पासिंग मार्क्स है तो इनके सत्रह दशमलव सात है, और बीस दशमलव दो आठ कितना है इंग्लिश में। अब देखिए टोटल टाइपिंग मार्क्स इनका बन गया thirty seven point nine eight पचास में से, और जो कंबाइंड मार्क्स बना एक सौ चौबीस दशमलव नौ आठ। तो दोस्तों ये जो एक सौ चौबीस इनका बना, ये कितने में से बना, ये दो सौ में से बना है। अभी हम आगे देखेंगे कि इनका कट ऑफ कितना गया है, उस बारे में भी हम देखेंगे, ठीक है। चलिए अब आगे देखिए, आप हिंदी स्टेनोग्राफर का देख रहे हैं, बिल्कुल जैसा कि अभी आ, हम लोगों ने देखा इंग्लिश का, तो यहाँ पर भी सेम मैंने आपको दिखा दिया, ठीक है। पवन कुमार हैं और यहाँ पे इनका जो देखिए हिंद स्टेज वन में सिक्सटी सिक्स मार्क्स था सौ में से, और हिंदी स्टेनो में बहुत ही गजब का forty nine point four six marks है, बहुत अच्छे मार्क्स हैं। और हिंदी हिंदी टाइपिंग में चौबीस दशमलव तीन तीन और इंग्लिश में चौबीस दशमलव दो आठ। टोटल अगर हम इनका देखें तो कितना बन गया है दोस्तों, टोटल इनका अगर हम देखें तो कितना बन गया, एक सौ साठ, एक सेकंड दोस्तों, एक सौ साठ दशमलव जीरो चार, ठीक है, एक सौ साठ दशमलव जीरो चार। तो बहुत ही अच्छे मार्क्स हैं इनके, दो सौ में से एक सौ साठ दशमलव जीरो चार ये आपका दो सौ में से बन गया। अब ये आपका हिंदी स्टेनो हो गया। अब हम आगे बात करेंगे आपका, यहाँ पर देखिए ग्रुप डी के बारे में बात कर लेते हैं, ठीक है। तो हम्म अब देखिए दोस्तों, ये ग्रुप डी के बारे में हम यहाँ पे बात कर रहे हैं। ग्रुप डी में मतलब कि आपका जो ट्यूबवेल ऑपरेटर हो गया, माली हो गया, कूली हो गए, वाटर मैन स्वीपर, उनके लिए, ठीक है। यहाँ पर आप देखिए नंबर वन पे जो नाम है वो है शैलेंद्र कुमार, और यहाँ पर केवल स्टेज, अब यहाँ पे क्या है, एक तो स्टेज वन है और स्टेज टू है, दो स्टेज में पेपर होगा ना, जो कि सौ नंबर और सौ नंबर, दो सौ नंबर का पेपर होगा, दो सौ नंबर का मैंने भी बताया। तो स्टेज वन में नाइन्टी सिक्स मार्क्स हैं और स्टेज टू में कितने मार्क्स हैं दोस्तों, नाइन्टी फाइव मार्क्स हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप देखिए यहाँ पे टोटल वन नाइन्टी वन हो रहा है और सेकंड जो नंबर है वन एट्टी सेवन, फिर वन एट्टी थ्री, वन एट्टी नाइन। तो यहाँ पे मार्क्स दो सौ में से मतलब बच्चे वन नाइन्टी वन भी लाए हुए हैं, ठीक है। अभी इसका कट ऑफ भी हम आगे डिस्कस करेंगे। आगे अब बढ़ते हैं हम यहाँ पर। अब आप देखिए क्या दिख रहा है आपको कि ये है आपका क्लरिकल, मतलब कि क्लर्क वाली जो पोस्ट आई हुई है ग्रुप सी वाली, उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो नंबर वन पे है जितेंद्र सिंह, और यहाँ पर आप देखिए तो स्टेज वन की अगर स्टेज वन मार्क्स की अगर मैं बात करूँ यहाँ पे स्टेज वन में तो कितने हैं, एट्टी एट मार्क्स हैं, मतलब सौ में से इनके एट्टी एट मार्क्स हो गए। फिर हिंदी टाइपिंग में बाईस दशमलव आठ और इंग्लिश में तेईस दशमलव आठ, ठीक है। तो मतलब पचास में से इनके टोटल हो गए छियालीस दशमलव छः। तो इनके जो टोटल बन गए एक सौ चौंतीस दशमलव छः, ये कितने में से बना, डेढ़ सौ में से बना, ठीक है। अब इसी तरीके से आप देख लीजिए एक सौ चौंतीस, एक सौ तैंतीस जो बना हुआ है, बच्चों के नंबर आप देख लीजिए, ठीक है। फिर मैं अभी इसका कट ऑफ आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। और यहाँ पर ये बताना चाहता हूँ मैं आपका जो क्लर्क की पोस्ट है दो हज़ार सत्रह की अगर हम बात करें तो सत्रह सौ छियासी पोस्ट के लिए इन्होंने जो क्वालिफाई किया था, यहाँ पर देखिए आप टोटल आठ हज़ार आठ हज़ार आठ सौ इकतालीस बच्चों को, ठीक है, आठ हज़ार आठ सौ इकतालीस बच्चों को क्वालिफाई किया था। तो अप्रॉक्स अगर मैं इसको कहूँ तो अप्रॉक्स ये पाँच गुना बच्चों को क्वालिफाई किए थे टाइपिंग के लिए। किसके लिए? टाइपिंग के लिए आपका पाँच गुना बच्चों को क्वालिफाई किया गया था, ठीक है। अप्रॉक्स कह रहा हूँ, फोर पॉइंट समथिंग कुछ आएगा, फोर पॉइंट नाइन, तो इसको अप्रॉक्स पाँच गुना ही बोला जाएगा, ठीक है। चलिए अब अगला देखिए आपका ड्राइवर पोस्ट जो है, तो ड्राइवर पोस्ट में क्या है, केवल सौ नंबर का आपका रिटन टेस्ट है और उसके बाद आपका क्या होगा, ड्राइविंग टेस्ट होगा, ठीक है। तो सौ में से देखिए यहाँ पे जो बच्चा है पहले नंबर पे, क्या नाम है, नाम देख लेते हैं, कप्तान सिंह, ठीक है, नाम भी बहुत ही धांसू है, कप्तान सिंह। और यहाँ पर जो इनके मार्क्स हैं टोटल सिक्सटी फाइव मार्क्स हैं। अब यहाँ पर सिक्सटी नाइन, फोर्टी टू ऐसे इस तरह के मार्क्स हैं। अब हम आगे भी कट ऑफ भी देखेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर आप देखिए कट ऑफ देख लेते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे ड्राइवर। ड्राइवर की कट ऑफ की बात करें तो जनरल का आप देखिए कितना है, मैंने अभी बताया था आपका ड्राइवर के लिए कितना सीट आया था, थर्टी सेवन सीट आया था ना, लास्ट टाइम, ठीक है। और उसके लिए कट ऑफ जो गया है 89 आपका अनरिजर्व का गया है, ओबीसी का 92 एंड एससी कैटेगरी का 89, बाकी नो वैकेंसी, ठीक है। चलिए आगे अब हम देख लेते हैं ये किसका है। ये है आपका क्लरिकल, ये आपका है क्लर्क के लिए है, ठीक है। तो क्लर्क के लिए आप देख लीजिए यहाँ पे अनरिजर्व का 136.44, ये कितने में से है, 150 में से है। और ओबीसी का 134 एंड एससी का 127.26, एसटी का जो गया है one hundred zero, one zero seven point three four. इसी तरीके से आप यहाँ पे देख लीजिए, एक्स सर्विस मैन का गया है 99.04, ठीक है, एक्स सर्विस मैन। उसके बाद यहाँ पे आप फीमेल, सारी चीज़ों का अलग-अलग है, ठीक है। डब्ल्यू एम वुमेन है अनरिजर्व 128 नंबर, ठीक है ना। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं जो कट ऑफ आपका गया है 136 नंबर गया हुआ है 150 में से, ठीक है। और ओबीसी का जो गया है 127 नंबर गया है 150 में। तो इस बार भी आप समझ ही रहे हैं कि टाइपिंग में 24 नंबर, 24 नंबर तो लाना ही पड़ेगा, 8 और 4, 48 नंबर तो इधर हो गया, और 100 में से कम से कम 85 नंबर आपको फिर भी लाना पड़ेगा, ठीक है। तब आपके होंगे आठ पाँच तेरह, तीन हासिल लगा एक, आठ चार बारह और एक तेरह, अरे ये तो अभी भी 133 हो रहा है, है ना। तो आप समझ लीजिए 85 मार्क्स पे भी सिलेक्शन नहीं हो रहा है, 90 मार्क्स इधर लाना होगा और 48 उधर लाना होगा, तभी 8 9 4 13 कम से कम यही मार्क्स जा रहे हैं। मतलब पिछले कट ऑफ को देखें तो देख रहे हैं कि कितना रिटर्न में बहुत ज़्यादा कंपटीशन है। आगे अगर हम बात करें यहाँ पर तो जल्दी से देखते हैं इंग्लिश स्टेनोग्राफर का, ठीक है। इंग्लिश स्टेनोग्राफर का जो कट ऑफ गया है एक सौ चौवन, अनरिजर्व ओबीसी का, ओबीसी का एक सौ तिरालीस और एससी का कितना गया है 132। ये कितने में से है, ये 200 में से है, ठीक है। चलिए आगे देख लीजिए हिंदी स्टेनोग्राफर का, ये रहा हिंदी स्टेनोग्राफर, तो एक वन सिक्सटी सिक्स गया, वन सिक्सटी सिक्स गया है अनरिजर्व का, वन सिक्सटी थ्री ओबीसी का एंड एससी का वन फिफ्टी एट और एसटी का 131। तो यहाँ पर भी आपने सब, बाकी नीचे भी वुमेन का भी दिया हुआ है, आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। तो ये रहा सा, ये सारी चीज़ें इसलिए आपको बता दी मैंने कि आप देख लीजिए कंपटीशन कितना है। उसके बाद ये ग्रुप डी का है, ग्रुप डी मतलब जिसमें आपका ट्यूबवेल ऑपरेटर हो गया और मूली सॉरी माली, सॉरी सॉरी माली, ठीक है ना। तो ये आपके कट ऑफ है यहाँ पे अनरिजर्व का 193, ओ माई गॉड, 200 में से 193 मार्क्स, ठीक है, 191 ओबीसी के भैया, ठीक है। चलिए ठीक है, अ, मेरा काम था आप सभी को बताना। बाकी अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you so much, bye bye, take care. आप सभी लोगों का समय शुभ हो।